गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, चलिए virus के बारे में जानते हैं। virus को हम वेनम भी कहते हैं। वेनम का मतलब होता है इन्फेक्शियस फ्लूइड। इस नाम से बिजरनिका साहब ने इसे संबोधित किया था। आगे देखें तो इन्फेक्शियस फ्लूइड जो है इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि they do not have cytosol, they do not have cytosol. इनमें एक टिपिकल सेल जैसी कोई बात नहीं होती, इनमें साइटोसोल नहीं होता। और ये क्या होते हैं, ये ऑब्लिगेट पैरासाइट भी होते हैं। दे आर ऑब्लिगेट, ये ऑब्लिगेट पैरासाइट भी होते हैं। क्यों होते हैं, why they are obligate parasite? तो ये ऑब्लिगेट पैरासाइट इसलिए होते हैं, रीज़न क्या है? तो रीज़न है कि because they can only multiply in host cell. ये सिर्फ और सिर्फ होस्ट सेल में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। That's why they are obligate parasite. तो अभी, अभी तक हमने क्या देखा, हमने देखा अभी तक कि virus जो है वो इन्फेक्शियस पैरासाइट है, इन्फेक्शियस पैरासाइट है और ऑब्लिगेट पैरासाइट है। क्यों? ओनली मल्टीप्लाई इन होस्ट, सिर्फ होस्ट में ही मल्टीप्लाई कर सकता है। और इन्फेक्शियस पैरासाइट क्यों बोल सकते हैं? लैक साइटोसोल। तो ये साइटोसोल लैक करता है और सिर्फ होस्ट सेल में मल्टीप्लाई करता है। अब देखते हैं virus की कंपोजिशन। तो virus जो है में genetic material कौन सी पाई जाती है? तो virus में दो चीज़ें पाई जाती है। पहला जो है वो genetic material और दूसरा जो है वो प्रोटीन। प्रोटीन जो है उसकी कवर होती है बाहर से, इसलिए हम उसे प्रोटीन कोट कह देते हैं।
genetic material में क्या-क्या पाया जाता है? या तो DNA पाया जाएगा या RNA पाया जाएगा, दोनों एक साथ नहीं पाया जाता। या तो virus में DNA होगा या RNA होगा, बट नेवर बोथ, दोनों नहीं पाया जाता। No virus contain both RNA and DNA as a genetic material. अलग-अलग होंगे, या तो वो virus DNA या RNA के साथ होगा, दोनों के साथ नहीं होगा। आगे देखते हैं, virus are not included in living, इसको लिविंग नहीं माना जाता। क्या रीज़न क्या है, क्यों हम इसे लिविंग नहीं मानते? Is not contain cytosol, it does not contain cytosol. Cytosol ना कंटेन करने के कारण हम इसे लिविंग नहीं मानते। और क्या है हमारे पास इसके साथ साथ हमारे पास है virus are not included in dead, virus are not included in dead. तो इसे ना तो हम लिविंग मानते हैं ना तो हम डेड मानते हैं। लिविंग क्यों नहीं मानते? साइटोसोल नहीं है। डेड क्यों नहीं मानते? तो डेड के लिए क्या रीजन है? लैक मल्टीप्लिकेशन, ये मल्टीप्लाई नहीं कर पाते, इनको होस्ट सेल चाहिए, ठीक है। तो लैक मल्टीप्लिकेशन, ठीक है ना, इंडिपेंडेंटली लिख सकते हैं, इंडिपेंडेंटली, या फिर हम ये लिख सकते हैं कि ये ओनली मल्टीप्लाई इन, या तो हम ये लिख सकते हैं only multiply in multiply in host. तो ये कारण है कि उन्हें डेड भी नहीं माना जाता, लिविंग भी नहीं माना जाता है। तो ना तो लिविंग, ना तो लिविंग, ना ही डेड। अजीब प्राणी हूँ मैं, ना तो लिविंग ना ही dead. That's why they are considered as infectious particle.
यही कारण है कि इन्हें हम ना लिविंग ना डेड, सिर्फ और सिर्फ हम इसे क्या बोलते हैं, इन्फेक्शियस, इन्फेक्शियस पार्टिकल। सिर्फ और सिर्फ हमें, हम इसे इन्फेक्शियस पार्टिकल ही कहते हैं। Viruses are infectious particle, neither living nor dead. Why they are not considered as living? Because they lack cytosol. Cytosol. Why they are not considered as dead? Because multiply, multiply only in host, only in host. सिर्फ होस्ट सेल में ही मल्टीप्लाई, उनके पास मल्टीप्लिकेशन के लिए, रिप्लिकेशन के लिए जो भी फैक्टर्स होते हैं वो, अ, क्योंकि साइटोसोल ही नहीं है, साइटोसोल ही नहीं है तो मल्टीप्लिकेशन के फैक्टर वो रख के भी क्या करेगा। ठीक है, आगे देखते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे virus के लेक्चर के साथ जिसमें हम इसके टाइप्स के बारे में बात करेंगे, जैसे बैक्टीरियोफेज के बारे में बात करेंगे। Thank you.